मैं जब भी फिजिकल की प्रैक्टिस करने जा रहा हूँ तो मुझे 27 मिनट, 28 मिनट, कभी-कभी तो 29 मिनट से 30 मिनट भी लग रहे हैं। भैया मेरा दौड़ निकलने के लिए छाती चाहिए, अंदर का जज्बा चाहिए। नमक रोटी खाकर भी आप आराम से Ssc gd का PHYSICAL PASS कर लोगे। और आप अपने सीनियर भाई से पूछना कि किस तरह से उनको ग्राउंड में प्रैक्टिस के दौरान 27 मिनट, 28 मिनट, यहाँ तक कि 29 मिनट भी लगे हैं, लेकिन फाइनल दिन उन्होंने 23 मिनट में क्लियर किया है। हमारे लिए वो दौड़ नहीं है, हमारे लिए वो एक पर्व है। हमारे पिता के कंधे का वो हथियार है कि भरी दोपहरी में वो कुदाल लेकर काम करते हैं। हमारी माई के, हमारी माता जी का वो सपना है जो आज फटी साड़ी में भी घर का काम कर रही है और सोच रही है मेरा बेटा नौकरी ले लेगा, मेरा बाबू नौकरी लेगा तो मेरा दिन बदल जाएगा।
सामने दिख रहे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ।
Ssc gd की बहुत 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 ज़्यादा रनिंग हार्ड लग रही है। मैं जब भी फिजिकल की प्रैक्टिस करने जा रहा हूं तो मुझे 27 मिनट, 28 मिनट, कभी-कभी तो 29 मिनट से 30 मिनट भी लग रहे हैं। भैया मेरा क्या होगा? देखो आप 1% की भी चिंता नहीं करना, फाइनल दिन आपका 110% सिलेक्शन हो जाएगा और फिजिकल में आप आराम से पास कर जाओगे। अब आपके मन में एक सवाल और आया होगा कि मैं पास कैसे कर जाऊँगा, अभी तो मुझे 28 मिनट 29 मिनट लग रहे हैं, जबकि 24 मिनट के अंदर आना है। देखो आप 24 मिनट के अंदर आ जाओगे। आप अपनी शक्ति को पहचानो, अपनी क्षमता को पहचानो। तो चलो आज के वीडियो में जानेंगे वो कौन सा ट्रिक है, वो कौन सा टिप्स है और कौन सा फैक्टर फाइनल दिन काम करेगा कि फाइनल दिन आपको 27-28 मिनट ना लग के 22 से 23 मिनट ही लगेंगे। तो चलो वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं। कभी भी मायूस नहीं होना है ये सोचकर कि भैया मेरे को बहुत ही ज़्यादा टाइमिंग लग रही है। देखो फाइनल दिन हर चीज़ अलग होता है, उस दिन हमारे अंदर एक जोश होता है, हमारे अंदर एक उमंग होता है। देखो दो टाइप्स के लोग हैं जिनको जॉब लेने की ज़रूरत होती है। एक जो फैशन से करना है, यार हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो ठीक, जिनके माई बाप ने बहुत सारा संपत्ति रख दिया है, जिनको मतलब बड़े बड़े शहरों में पढ़ने की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जॉब लेना हमारी मजबूरी हो जाती है। हम ऐसे बंदों की जो बहुत ही मीडियम क्लास फैमिली से आते हैं और ग्राउंड से उठकर ऊपर आए हैं। देखो दोस्त, मैं जानता हूं कि आपको जॉब लेना कितना ज़रूरी है, क्योंकि मैं भी एक गरीब परिवार से बिलोंग करता हूं और उसी परिवार से आप भी बिलोंग करते हो, तो मैं सब कुछ समझता हूं। और देखो अगर कोई आपको बोल रहा है ना कि काजू बादाम छोड़ा खाओ, किशमिश खाओ, ड्राई फ्रूट्स खाओ, उससे दौड़ निकल जाएगा। दौड़ निकलने के लिए छाती चाहिए, अंदर का जज्बा चाहिए। नमक रोटी खाकर भी आप आराम से Ssc gd का PHYSICAL PASS कर लोगे। मैं भी नमक रोटी खाकर ही पास किया हूँ। देखो ग्राउंड में दौड़ते समय एक समय ऐसा आता है जब आपका मन बोलता है कि अब मैं नहीं दौड़ पाऊंगा, यहाँ से मेरा दौड़ बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, 500 मीटर आगे बढ़ना भी मुश्किल है। वहीं पर जो है हमारा परीक्षा होता है। उसी समय आप याद करो अपने इस धोखे को, जिस तरह से आपको प्यार में धोखा मिला, जिस तरह से लड़की ने आपको धोखा दिया है, जिस गरीबी से आप गुजर रहे हो, कैसे आपके पड़ोसी आपको ताना मारते हैं, किस तरह से आपके चाचा आपको टॉर्चर करते हैं। तो इन सब माहौल को समझना है और उस ग्राउंड को गाली देना है, माँ बहन करना है। देखो ग्राउंड की मैं भी पूजा करता हूँ, आप भी पूजा करते हो, लेकिन जब हम फिजिकल दे रहे होते हैं, जब हमारा सिलेक्शन होने वाला होता है, उस समय हमारा और ग्राउंड का जो है रिश्ता जो होता है एक तरफ से दुश्मन का होता है। ग्राउंड बोलता है कि मैं तुम्हें फिजिकल क्लियर नहीं करने देता हूँ और मैं बोलूँगा कि मैं फिजिकल निकाल कर रहूँगा। तो उसी समय जब आपका मन करे कि अब मुझसे फिजिकल नहीं हो पाएगा, मैं बिल्कुल भी नहीं दौड़ पाऊँगा, उसी समय ग्राउंड को गाली देना है और ग्राउंड को बताना है या तो आज तू रहेगा या तो मैं रहूँगा, मैं 110% दौड़ निकाल कर रहूँगा। देखो मेरे भाई, अंदर से एक जुनून होना चाहिए, एक जज्बा होना चाहिए दौड़ निकालने का। अपने उस गरीबी को याद करना है, दो वक्त की किस तरह से हमें रोटी नहीं मिलती है, बारिश के दिनों में कैसे हमारा छत टपकता है, किस तरह से सालों साल हम तैयारी कर रहे हैं फिर भी हमें सफलता नहीं मिल रही है। एक जुनून, एक जोश के साथ आगे बढ़ना है, तभी जाकर हम आगे बढ़ सकते हैं। दूसरी बात, फाइनल के दिन होता क्या है, जैसे ही रेडी गो वहाँ के जो भी ऑफिसर होते हैं बोलते हैं, हम क्या करते हैं बहुत ही स्पीड में सूट मार देते हैं। यहीं पर आप गलती करते हो। देखो मेरे दोस्त, आपको सूट नहीं मारना है, जैसे ही रेडी गो होता है धीरे धीरे स्टेप आपको बढ़ाना है। सभी भागेंगे, सभी आगे जाएंगे, उनको आगे जाने देना। 500 मीटर तक आपको पहले अपने शरीर को गर्म करना है। जब एक बार आपका शरीर गर्म हो जाता है, ट्यूनअप हो जाता है, तो आप आराम से धीरे धीरे, देखो Ssc gd का दौर बहुत आसान है, बहुत आसान है। अगर कोई बोलता है कि Ssc gd की रनिंग बहुत हार्ड है तो वो आपको गलत बोलता है, वो गलत तरीके से आपको ट्रीट कर रहा है, वो चाहता नहीं है कि आप जॉब ले पाओ। Ssc gd का जो फिजिकल है बहुत आसान है। कोई बंदा अगर धीरे धीरे एक स्टेप से चलते भी रह गया तो वो दौड़ 110% निकाल लेगा। और आप अपने सीनियर भाई से पूछना कि किस तरह से उनको ग्राउंड में प्रैक्टिस के दौरान 27 मिनट, 28 मिनट, यहाँ तक कि 29 मिनट भी लगे हैं, लेकिन फाइनल दिन उन्होंने 23 मिनट में क्लियर किया है। तो फाइनल दिन जैसे ही रेडी गो होता है, स्लो लेना है, एक स्टेप से लेना है और शुरू में ही आपको अपना मुंह नहीं खोलना है, नाक से सांस लेना है। 500 मीटर तक कोशिश करना है कि अपने नाक से सांस लें, क्योंकि ज़्यादातर जितना ज़्यादा देर आप नाक से सांस लोगे आपका जो है फिजिकल निकालने का एफिशिएंसी उतना ज़्यादा बनेगा। साथ ही साथ मन में हमेशा दौड़ते दौड़ते ये सोचना है कि मेरे से दौड़ निकल जाएगा, मेरे से दौड़ निकल जाएगा, ग्राउंड आज या तो तू रहेगा या तो मैं रहूँगा। अपने उस गरीबी को याद करना, उस गर्लफ्रेंड को याद करना है जिसने आपको धोखा दिया है। मेरे दोस्त, दौड़ तो उसके लिए होगा जिसके माता पिता के पास बहुत ज़्यादा संपत्ति है। हमारे लिए वो दौड़ नहीं है, हमारे लिए वो एक पर्व है। हमारे पिता के कंधे का वो हथियार है कि भरी दोपहरी में वो कुदाल लेकर काम करते हैं। हमारी माई के, हमारी माता जी का वो सपना है जो आज फटी साड़ी में भी घर का काम कर रही है और सोच रही है मेरा बेटा नौकरी ले लेगा, मेरा बाबू नौकरी लेगा तो मेरा दिन बदल जाएगा। तो हमारे लिए ये जॉब नहीं हो जाता, ये कुरुक्षेत्र का वो रण क्षेत्र हो जाता है जहां हम अर्जुन अकेले हैं और चारों तरफ कौरवों की सेना है। तो मेरे दोस्त, अंदर से एक मोटिवेशन होना चाहिए, अंदर से एक जज्बा होना चाहिए। दौड़ निकालने के लिए ना काजू ज़रूरी है, ना बादाम ज़रूरी है, ना किशमिश ज़रूरी है, ना Ssc gd के दौड़ के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस ज़रूरी है, ना बहुत ही ज़्यादा ताकत की ज़रूरी है। ज़रूरी है तो अपने अंदर के जज्बे का, अपने अंदर के जुनून का, अपने अंदर के उस गरीबी के, अपने उस पिता की मजबूरी की, अपने उस माता के फटी साड़ियों की, उसकी ज़रूरत है। और देखो, जब आप पाँच किलोमीटर की रनिंग करते हो तो तीन किलोमीटर जाने के बाद आपका दिल करता है कि अब हम बैठ जाएं, मुझसे दौड़ नहीं हो पाएगा, क्योंकि देखो तीन किलोमीटर तक का तो रनिंग सब कर लेता है, सब कर लेता है। तो उसी समय जब आपका दिल करे कि अब हम बैठ जाएंगे, हमसे दौड़ नहीं हो पाएगा, उसी समय अंदर से मोटिवेशन लाना है, उस धोखे को याद करना है, उस टॉर्चर को याद करना है, उस अपने उस चावल दाल चोखा को याद करना है कि किस तरह से हम पढ़ाई कर रहे हैं, आने वाले समय को याद करना है कि हमारी माँ फटी साड़ियों में सोच रही है कि मेरा बाबू जॉब ले लेगा तो मेरा दिन बदल जाएगा। और सोच कर रखना है कि ग्राउंड या तो तू रहेगा या तो मैं रहूँगा, आज या तो दौड़ निकलेगा या तो हम नहीं रहेंगे। अगर ये जज्बा रखोगे, ये जुनून रखोगे तो दौड़ आराम से निकल जाएगा। और देखो फिजिकल की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपके बॉडी में पेन होते होंगे या दर्द भी होता होगा, या घुटने में दर्द होगा, सीन पेन दर्द होगा या एंकल में दर्द होगा। तो देखो ये सब दर्द जो है ना बिल्कुल ही नॉर्मल है, क्योंकि अगर आप फिजिकल की तैयारी करते हो तो दर्द होगा ही होगा, दर्द से घबराना नहीं है। देखो शेर जब घायल होता है तो वो और बेहतर शिकार करता है, तो दर्द होगा, दर्द को दर्द को लेकर घर में बैठना नहीं है, डेली ग्राउंड जाना है, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है और आपकी फिजिकल भी बहुत जल्दी होने वाली है। तो और ख़ास करके रात में सोते समय सरसों तेल की मालिश ज़रूर करनी है। तो चलो आ, मेरी गारंटी है मैं चार पाँच दिनों में आपको चार पाँच वीडियोज़ लाऊंगा। देखो अभी मैं वीडियोज़ नहीं बना पा रहा हूँ, इसके लिए सॉरी, क्योंकि मेरा शेड्यूल बहुत ही ज़्यादा बिजी हो गया है। तो मैं चार पाँच वीडियो लाऊंगा फिजिकल का। अगर वो चार पाँच वीडियो आपने रेगुलर देख लिया और उसका वन परसेंट भी अमल में लाया तो मैं मोहर मार के गारंटी देता हूँ कि आपका फिजिकल हंड्रेड एंड टेन परसेंट निकलेगा। फिर भी आपके मन में किसी भी प्रकार के सवाल हैं, किसी भी प्रकार के डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करो, मैं आपके हर कमेंट का पर्सनली रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। घर पर रहना, सुरक्षित रहना, अपना ख्याल रखना।